जैहिंद आज हम लोग धार्मिक सोतंता के अधिकार को देखेंगे जिसकी चर्चा भारत के समिधान में आर्टिकिल 25 से लेके 28 के बीच में है 25 में 26 में 27 में 28 में इसको देखेंगे और ये बहुत ही महत्त पुर्ण एक अधिकार है जो बेक्टियों को भी मिला हुआ है विदे पता था कि धर्म का मामला जो है यह गर्माया रहेगा भारत में क्योंकि भारत में भारत के लोग बड़े भावुक होते हैं और धार्विक पर विर्तिक होते हैं धर्म पे थोरा सा भी अगर कहीं से कुछ हो गया तो जो है एकदम मार काट मचाना सुरू कर देते हैं यह बड कम भारत का निर्प्रेखष का क junia का मतलब यह हुए कि भारत का अपना कोई धरम नहीं होगा भारत धरम के मामले में तठ़स्त होगा एसा मत समझे है कि भारत ओधार्मिक हो जाएगा या फिर नास्तिक कंट्री नहीं यह भारत भारत नास्तिकों को भी सब्सक्राइब सब्सक्राइब दता है इस तब पर अभी हम चर्चा करते हैं आज हम लोग देखेंगे कि ज्यान बाबी मस्जित जो है उसका विवाद क्या है आज हम लोग देखेंगे कि समान सिविल संगीता क्या होता है आज हम लोग देखेंगे कि लब जिहाद क्या होता है इन सभी चीजों पर आज हम लो इससी में आता है और सबको हम लोग एक-एक करके देखते हैं। तो चलिए, सबसे पहले देखिए कि ऐंताḥ करणस्वतंत्रता क्या होता है। देखिए भारत के अंदर में जितने भी बेखती है। जो मान सकते हैं आपका अपना उसके अपना जो है लगाब है तो शुल्साहें को आप मान सकते हैं कोई राज, कोई भी सरकार ये नहीं करेगा कि भईया तुम उसको क्यों मानते हो, या तुम नहीं मान सकते हो, ऐसा आपको कोई नहीं करेगा, आपको कोई वरजीत करेगा, आपकी मर्जी है, आप आदमी है ना भाई, आप किसी चीज को मानते है, तो मानिए, आपका आस्था जुर करते हैं तो आपकी मर्जी है कोई कुछ नहीं कहेगा आप अराम से उस चीज को मान सकते हैं किसी कलपना को मान सकते हैं किसी चीज को मान सकते हैं अब देखिए इसमें अबाध मानना यानि Free Profession कहने का मतलब यह है कि आप उसको मान सकते हैं आप को उसमें कोई भी बाधा नहीं पहुचाएगा आप उसको मनिए अराम से मानिए नौप और आचरन भी कर सकते आचरन करने का क्या मतलब है आप मुसलीम है तो दाडियों रख सकते हैं आपको मन होगा कि हम हिंदू है तो हम चंदन टिक्का लगाएंगे कोई बात नहीं लगाई है कोई बात महिलाव सबको देखते हैं बहुत सारी महिलाएं जो है वह यहां से लेके यहां तक शिंदूर ल परजिस तरह से जुरी हूं को यह नहीं कहाएगा कि भाई या नारियल तुम कहाए फोर रहे हो अब देखे नारीयल फोरने वाले बात आपको हम बताते हैं एक वेक्ति था जो सरकारी वेक्ति था उसका नाम टीना डावी आपको हम बताते हैं वह कुछ दिन पहले जो टीना मानना है पहले से सादी कर लिए अब दूसरी एग वेक्ती है उससे सादी बहुत धर्म के अनुसार की अब उस समय जो रिती रिवात से सादी किया गया एकड़ उलट करके अभी बहुत धर्म के अनुसार उन्हें साधी रचाया तो उसकी आजादी है जबरदस्ति काय कर रहे हो कि इसे नहीं करो इसे नहीं करो इसे नहीं करो इसे नहीं करो तो सबको आजादी है आपको भी आजादी है उनको भी आजादी था अब देखिए इसमें परच इसमें इसमें आप किसी का धर्मांत्रन नहीं करा सकते हैं इसमें यह नहीं कर सकते हैं कि भईया तुम जो है अपना धर्म को बदल करके दूसरे धर्म को अपना लो उस पर दवाब नहीं दे सकते हैं आप सिर्फ सलाह दे सकते हैं उसको प्रभावित कर सकते हैं लेकिन आप ल प्लाल में एक एक लोग बनाया है जिसमें कहा है कि कोई भी धरम का अगर जवरदस्ति करता है और आगर उसके बारे में रिपोर्ट हो नहीं सकते हैं यह बड़ा विवादित हो जाता है अगर इसको अजादी मिल जाएगा तो फिर तो दिक्कत हो जाएगा ना आप तो देखी रहे हैं धर्म के नाम पर कैसे लोग कुत्ता फजिती करते हैं आपस में लर करके एक दुसरे को काट डालते हैं देखिए इसमें धार् कुछ लोगों ने किया उसके पर्तिक्रिया में हनुआन चल जा जा कर बीच रोड पे बइट के पढ़ गया 10-12 को मैंने देखा था विडियो भी वार रहा था उसका व गया और बीच में इधर से गारी गुजर रही है इधर से गारी गुजर रही आब बताई आफ गारी से दौस बज़े से लेके सुवे साथ बज़े तक नहीं बजाना है और उसका अगर बजाते भी है दीन में भी तो आपको उसका आवाज को एकदम कम रखना है इतना कम रखी है कि ज्यादा दूर तक नहीं जाए इसमें भाई आप फिर तो बात वहीं हो गई ना आप पबलिक के और को यानि आप एक परकार से समाज में किसी दूसरे को तकलिफ दे रहा है उसके स्वाःत पर उसका असर परेगा कि अभी sound pollution होता है अब sound pollution होता है तो खाली जो है नमाजे पर खाली आपको आजाने से थोड़ी होता है, बहुत सारे धार में करते हैं वहां ही बजा बजात अब दूसरे को स्वास्त को हानी पहुचा रहे हैं चोटा-छोटा बच्चा रहता है आप एकदम डिजे वीचे बजा दिए एकदम पूरा उस पर ना चुच रहे हैं और जो हैसे की बुढ़े हैं बच्चे हैं उसको दिक्कत हो रहा है कई बार तो हैसे की कान खराब हो जाता आपको जो अधिकार है मौली कदिकार वो तब तक रहेगा जब तक की दुसरे के मौली कदिकार तो यह चीज़ है अब देखिए परचार में तो अभी आप पता यह दिया है कि धार धर्मांत्रन नहीं करवाना है अब देखिए आचरन करने माने हिजाब अभी आप देखिए कुछ दिन पहले करनाटक में एक बीबात चला था एक श्कूल में जो ड्रेस कोट लागू है वहाँ पर कहा गया कि कॉलेज में वही लोग आएंगे जो ड्रेस में आएंगे लेकिन कुछ मुस्लिम बचिया जो है वह चली गई बुरके में और बोली कि हमक को रोक नहीं सकते है तो वहाँ पर जो प्रवंधत था उसने कहा कि यह आजादी नहीं है हमारा भी अपना एक ड्रेस कोड लागू है उस ड्रेस कोड में ही आना है तो परतिकिरिया में इधर से हिंदू संगठन जो है उसने भी कुछ बच्चे को खारा कर दिया कि कहा कि कि कांड को करवाते रहता है आप देखते हैं कभी कभी चैनल में एक दारी बला को बिठा देगा एक चंदर टिक्खा बला को बिठा देगा दुन्नों को लरवाएगा अग खुदे जो है उसमें सामिल लाता है तो देखिए इस तरह की कुट्टा भजीती होता है ना इसके पीषे कारण है कि हम ज़्यादा सिक्षित नहीं है साक्षर नहीं है समिधान मिधान पर्थवे नहीं करते हैं अब उस बेभुदा को समिधान पढ़ना चाहिए नहीं तो मेरा क्लास करना चाहिए तब Toff क्या होता है ट्रेस कोट जहना-लागव होता है वहां पे आप नहीं कि यह जा सकते हैं उस तरह से किसी भी दूसरे熬 कर यह धार्मिक शतनता में प्वाय के मौके पर कुछ लोग गायेत तो कि एकि पर जाएंगे आप यदिरफ को उसको काटना भी टोलॉट नहीं माना जा सकता है लुट कि अभी यहां करता है तो कौ mi? मना रहें ठीक है आपका धार्मी अपना सोतंतरता है इसका मतलब थोड़ी है कि जानवरों को कार दीजिए जानवरों को नहीं काटना है जानवर को काटने तो उसका भी तो अधिकार है ना जानवर को मार दिये उसका अधिकार नहीं है क्या उसका भी तो अधिकार है इसलिए यह काम नहीं कर सकते यह आपकी धार्मिक शोतंता में नहीं आता है जुलूस है जुलूस को ही निकालने हैं आ हतियार को माध रहें तल्वारे बांज रहें तिरसूल माध रहें कुछों माध रहें अरे भाई दूसरा आजमी को देखकर के परसानी हो जाएगा आप तो हलका और दूसरे को दहसत में डालने के लिए चक्कर में लगे तो ऐसे तोड़ी होगा आप लोग विवस्था को भी विगार दीजिएगा तो ऐसे नहीं होगा जुलूस में आप लाटी डंटा जो है और तलवार उलवार खतरना खतियार भाध रहें तो यह नहीं चलेगा साथ ही स कौन चीज नहीं कर सकते हैं आपको करने का अफ़ती लेकिन ऐसा तुन यहीं पुक्रिठ कर द worried मैं जमीन उसी थारे कि अवह को सबढ़िये उसको सरकार तोड़ सकती है अब यह दिकार सकते है कि लाको आप उसके सरकारीश जमीन पर बना दिए अपना परसनल में बनाना है तो सरकारी अधिकांस लोग क्या करते हैं हम देखें हैं कि सरकारी जमीन जो रहता है जब उसको हतिया ना रहता है तो आगे से क्या करेगा पीछे वाला जमीन हतिया करके उस पर काम करेगा गजब होता है हमारे देश में को पता है कि धरम के नाम पर इसको कोई हटाएगा नहीं हटाएगा तो फिर मार कट मचवा देंगे दंगा फसाद करवा देगा बड़ा पावर्फुल होता है इसब तो ऐसा कहीं नहीं है कि आप सरकारी जमीन पर बना दीजिए तो सरकार उसको जब चाहे तब तोड़ सकती है मानव के स्वास्थ पर अगर असर पर रहा है और फिकर बनाने से या पबलिक का परिसानी हो रहा ऒया है आपके किसी धार्मिक कार्द से उसको माना नहीं जाएगा अब देखिए कोई भी भासा धार्मिकना भासा को घंठ को संस्क्रीट सठ्थ संस्क्रिट में जा रही ठीव मुस्लिम लोग झले कब को या जब कि सरकारी ये स्कूल में और सकता है उर्दु को हिंदु आप रर्म Duke को मतलब कर शान्याद का चाहा कोई भोजन भोजन में भी कोई धरम थोड़ी चीपा होता है कि फनला चीज Width में खरऊते हैं के लिए भाए नहीं कहते हो तुमको मंगल को यह नहीं खाने देंगे और विरसपती कोई तो तुमको मधारी नहीं रखनें सबको आजादी है या इन भारत देश में जो इस तरह से चलते रहता है ये एक अल्ला है ये यह यह वह नहीं कर सकते हैं और हिंदू लगए रफ मुसली नहीं होता है भारत के सेकुलर कंट्री धरन मिर्फेक्ट नहीं चलेगा यहां यह तुम भाजते रहाओं के जन्डा यह नहीं चलेगा यह गरवर बात भी है गलत बात भी है अब जिस युवा को पढ़ना चाहिए उसको कुछ सिखना चाहिए देश में उसको किताब पढ़ना चाहिए उसको समिधान पढ़ना चाहिए था उसको कोई गाइड दे दिया और उसी के नुशार उचल दिया अरे यार तुम्हारा माइ अपना बच्चे को विदेश बेजे हुए उधर से बुलबा लेंगे फिर सांसदी का चुनाम लरवाएंगे नहीं तो बहुत बरे बरे जो संस्थान होते खेल वला संस्थान होते इस समय आपको सचीब पचीब बनाएंगे आपको लरवाएंगे आप लड़ते रहें जबकि स करतब्य बनता है लेकिन अगर कोई वेखती जिसको लगता है कि राष्ट गान गाना नहीं चाहिए लेकिन उसके आधर में खरा रहना है हमको उसका आधर करना है तो यह आधर आप कर सकते है यह कोई स्कूल में मैटरेश ही था मुसलीम लोग जो थे और कुछ अलग धर्म के खिलाब नहीं हम बोलबें नहीं करेंगे अज निव जुज में आता है ना खुटा फजीती फैलाने के लिए जो देखते हैं वो कहेगा हमको नहीं आजा यह हम हमारे धार्म रोकता है इसको गाने से और गाना पड़ेगा दोनों आपस में लड़ेगा आप देख करके उत्त साथ ही साथ देखिए किरपान लेके चलने का सीख धर्म के लोगों को आ जा दी है वह कच्छा किरपान कंगी वगएरा जो लेके उनका अपना अधिकार है उनको माना है कोट ने का कि किरपान लेके चल सकते चोटा सा एक चाकु टाइप का होता है तलवार टाइप का छोटा और इतना बढ़िया उसकी वेवस्ता होती है कि आप देख करके भाई साब आपको लगे या कि क्या क्या धर्म है भाई शिक धर्म जो है आपको भूखा नहीं मरने देगा यह इसका एक खूबी है साथ ही साथ यह सब तो चर्चाहम करहीं दिये आप देखिए ज्यानबाबी मस मुष्चित है जिसमें एक कहा जाता है कहाना हो कि अपना पैर इृष होते है लेकिन नहीं वो है नहीं है वो स्विली का है आग से बहुत दीन पहले वहां मंदिर था और मंदिर को तुर्वा करके औरंग जेव ने वहां पर मस्जिद बनवा दिया और वहां सिवलिंग को एसे ही छोड़ दिया वही सिवलिंग है तो हमको आजादी मिलना चाहिए वहां पर मंदिर बनाने का बगले में एक विश्वनात मंदिर है बगवान संकर का और नंदी का मूह उसी साइड में तो 83 फीट के दूरी पढ़ है तो कहते है कि यह जो नंदी का जो सर है न जिस साइड में है तो कहा जाता है कि यहाँ प्रव मिला है तो इसका मकलब है कि जरूर उसके मूह के सामने ही सीवलिंग होगा होना चाहिए ऐसा दावा बात होगी लेकिन देखिए इसके नाम पे अगर आपको कोई लड़ाता है और इस पे बहुत ज्यादा हल्ला मचाता है ज्यादा ध्यान मग दिजिए नहीं तो आपको इसी में उल्जा देगा देश में केतना गड़िवी है निर्धंता है पर रोजगारी बढ़ गया है महंग अगर उनहीं 147 जब हमरा देश अजाद हुआ उस समय तक जो मंदिर था वो मंदिर ही रहेगा जो मस्जिद था वो मस्जिद ही रहेगा आप मंदिर में जाकरके जाक नहीं सकते हैं इसी तरह से आप मस्जिद में जाकरके जाकरके जाकिए कि भाईज़ा केन्ने केन्ने सिव और कडिया इसा नहीं करना है यह बना हुआ है कानून 1991 में संसद्रे पास किये हुआ है इसका नाम रखे हुए उपासनास्तल विशेस उपबंद अधिनियम अगर आप ऐसा करते हैं तो यह तो कानून जुर्म है यह तो एक प्रकार से समझी है कि कानून का खुलम खुला जाए और फिर देश जो है एक अलगे कुत्ता भजीती में फस जाए ऐसा नहीं करना है बाई साब अगर आपको सिवलिंग ही चाहिए यह ढूरना है तो पूरे दुनिया में सिवलिंग है आप देखेंगे तो हम तो भूगोल पर आते हैं तो देखते हैं नदी में नदिया क आपको अगर वाकई में राष्ट वादी है तो मुझे तो लगता है कि आप विवाद पैदा नहीं करेंगे और सबको साथ लेके चलने की बात करेंगे तो यह चीज तो है अब आप समझें कि पर्सनल लो यह क्या होता है देखिए सबही अलग अलग धर्मों का अपना-पना एक रीवाज है अपने तरीके से वो काम करते है जासे विवां में अलग है उसमें आप देखेंगे तरीके से मुसलीम अलग तरीके से है और इसी तरह से आप देखेंगे कि जमीन का बटबारा करना है अपने बच्चों के तो मुसलीम लोगों का अपना चलता है हिंदू लोग का अपना चलता है यह चीज है तो सब सब अलग अलग नहीं चलेगा सबके लिए की हो जाये कोको एक ही कानून को मानना परए उसको गहते हैं समान Σिविल संगीता सब सब सब्हों कर लागों हो जाए एक समान मतलब करने का मतलब है कि चाहे आप प्ढुमधोर्म को मानिये आपको विवाध करने का रिवाज हो चाहे तलाक लेने का रिवाज हो चाहे जमीन का बठवारा का रिवाज हो इस तरह का जो भी रिवाज है वो सब का एक जैसा होना चाहिए उसको बोलते है समान सिविल संगिता अब इस पर विवाद है बीजेपी ने कहा था कि जो हैसे कि हम जब जीतेंगे तो 370 हटा देंगे, राम मंदिर बन्माएंगे, और इस समान सिविल संगिता लागू करेंगे, तो एक वो काम तो उकरिये दिया, दुसरा काम जो भी आयोध्या में चली रहा है, तो इस पर भी अभी चल रहा है, अब देखिए क्या होता है, लेकिन आपको हम बता देते हैं कि 2018 में एक विधी आयोग था, जिसने कहा कि इसकी कोई जरूरत नहीं है, फालतु का चीज है, इसकी कोई जरूरत नहीं है, समान सिविल संगिता की, जब देश अराम से चली रहा है, तो आप विवाद जवर्दस्ति पैदा करने की क्या जरूरत है, अब देखिए, अब आप समझ गए होंगे, कि हम कहना क्या चाहते है, धार्मिक स्वतंदर्ता में एक है अंतह करन की स्वतंदर्ता, आप अराम से मान सकते हैं, आवाध गती से मान सकते हैं, आचरन कर सकते हैं, परचार कर सकते हैं, लेकिन ये सब जो है, धार्म के नाम पे आप कोई ऐसा कांड न करे जो दुसरे के मौलीक अधिकार का हनन होता हो तो आप इस चीज को अच्छे ढंग से समझ गए हैं अब आप आटकिल 26 को समझ गए देखिए आटकिल 26 में है धार्मिक कार्जों के परवंध की स्वतंत्र था कहने का मतलब पहिलुक का जो आटकिल देखे थे वो बेक्तियों को मिला हुआ था एक बेक्ति पे लागू हो रहा था लेकिन ये जो है वो समुह पे लागू होगा सामुहिक रूप से लागू होगा जैसे पहिला में है कि आप कोई भी धर्म को मान सकते हैं वेकिंन दूसरा में क्या है कि आप बहुँची помог करके कोई धार्मिक संस्थान बना लेजिए कोई मंदीर बना लेजिए कोई मस्जित बना लेजिए कोई गुरुद्वाराब बना लेजिए कोई Christian का कुछ भी बना लेजिए चर्च बघर यह बनाने का अधिकार है और यह जो है ना आपको उसको भी बहुत सारे freedom दिया गया है भारत के समिधान के अंदर गहत क्या-क्या है आप अस्थापना कर सकते हैं कोई भी धार्मिक कोई पूजास्थल है बना लीजिए कोई बात नहीं है लेकिन असरकारी जमीरों में नहीं बनाएगा पोशन उसको अगर आपको आमदनी होता है तो आप संपत्ति खड़ीज सकते हैं इसमें यह चीज़ है और प्रवंधन की स्वतनता है उसको मैनेज कर सकते हैं अब आपको सरकार नहीं कहेगा भाईया तुम आईसा मत करो आप कर सकते हैं इसमें आप देखते हैं बड़े-बड़े मंदिर कि राज जो है ना ऐसा नहीं है कि भारत धर्म प्रेक्ष राज है तो राज कुछ भी नहीं करेगा राज को करने का अधिकार है अगर कोई गरवर्त करमकांड चल ला है जो किसी के मौली का धिकार को छीन लेता है तो उसको रोकने का भी अधिकार है आपको पता है ने कि सती पर था एक जमाने में चला आथा अभी आप देखिएगा कि साूट के मंदिरों में करें कई पर देवदास्टी पर था चलती है लोग इसको धर्म धार्मी के रुख से मानते हैं लेकिन ठीक नहीं है उसको राज जो है रोकने का अधिकारी है सरकार उसको रोक भी सकता है एक चीज और कहा गया आट कि छबिश में कि धर्म और राज जो है ना यह जो है ना अलग होने चाहिए यह नहीं हो कि राजनीती में ही धर्म घुश जाहे है आजकल देख रेने क्या चलना है है और यह दुनिया में भी इस तरह की बाते चल लही है कि भारत में लोक तंत्र जो है वह थोरा सा गरवड़ा गया है विक्रित हो रहा है क्योंकि इस तरह से लोग धर्म के नाम पर एक दूसरे से लरने के लिए तयार हो रहे हैं और इसके पीछे बहुत बड़ा कारण होता है वह राजनितिक पार्टी और यह मीडिया वाले इसलिए ने मीडिया का रैंकिंग खराब है वह एकतम घट्या मीडिया माना जाता है भारत का जो है नब्वे परसेंट मीडिया कर भी जो है वह अपना कि किसी भी धरम के परमोशन के लिए आपको कर देने के लिए बाद नहीं किया जाएगा राज यह नहीं कर सकता है कि भाया देखो हमको हिंदू धरम को परमोशन करना है हमको अयोध्या में मंदिर बनाना है तुम सब को हम टेक्स लेंगे तुम सब पे हम दुद्दू परसे इंटेक्स बढ़ा देंगे ऐसा सरकार नहीं कर सकती है ऐसा कोई राज नहीं कर सकती है किसी भी धर्म को बढ़ावा देने के लिए कोई भी कर आरूपित नहीं किया जा सकता है सरकार के द्वारा या कोई बेक्ति के द्वारा भी आपको बाद नहीं किया जा सकता है तो यह ची आपका टेक्स आप जो देते हैं सरकार करोहरें वो जंताइं पैसा होता है गोव्यांत पीसा का इस्तिमाल किसी bethe धर्म के पर्मोसन के लिए सरकार नहीं कर सकती है यह छीज़ों नहीं कर सकती है चाहत था साफने साथ हैं मंदिर बनाते हैं कोई यह मस्जीद मोगते हैं उसमें जो दान उन होता है तो उस दान से सरकार को टेक्स देने की जरूद नहीं है सरकार उसे टेक्स नहीं लेगा कि भईया तुमको करोर रुपया कामदा नहीं होता है तो टेक्स दे दो कि भाईया जो है आपको इतना होगा तो आप इतना टेक्स दिजिए लेकिन उसमें तो देखी रहे कि किस तरो से होता है उसमें घपलेवाजी भी हो जाया करती है कुछ हिस्सा पुजारी रख लेते हैं कुछ हिस्सा मंदिर पर खर्च हो जाता है बचता है तो तो बचा नहीं अब इसमें सभी धर्मों को अगर समान मानता है तो अगर पैसा खर्ज करना हो तो सभी धर्मों पे बरावरी में खर्च कर सकता है सरकार इसलिए आप देखते हैं कभी-कभी हज करने के लिए पैसा मिलता है या फिर आप मानसरोबर जाईएगा तो वहाँ पे जो है जाने के लिए भी कुछ लोगों को विशेश सुविधा दिया जाता है सभी धर्मों को बरावर मानने के लिए सभी धर्मों पे बरावर खर्च कर सकती है लेकिन टेक्स नहीं ले सकती है तो वह चीज़ है कड़ और सुल्क में अंतर होता है वाई सब देखिए मंदिर में आप कहीं जाते हैं तो वो सुल्क लेता है मंदिर वला आप यह नहीं कर सकते कि भाई आप सुल्क नहीं दें कि वो फी होता है रख रखाब के लिए परवंधन के लिए जरूरी होता है नहीं तो फिर वो कैसे चलेगा उसका भी तो management है, उसका भी तो लोग लगे हुए, साब सफाई बगर करना रहता है बहुत सारे चीजे उसमें लगानी करती है, light बगर की बेवस्ता होती है तो सुल्क ले सकता है, आपको दर्सन पहले करवा देगा, इसके लिए सुल्क भी असूल सकता है वहाँ पे आप उसका भी रोध नहीं कर सकते हैं, कभी-कभी होता है ना कि बहुत लंबा लाइन लगा हुआ है तो अगल बगलबला से निकल जाईए, इधर अगर ज्यादा सुल्क दिजेगा, तो जल्दी दर्सन करवा देंगे तो वो कर सकते हैं, ये सारे काम धर्म की अभिर्दी के लिए करन देने की सोतनता में है तो आटिकल 27, अब 27 में आप इसको अच्छे तरीके समझ गए है अब आप अच्छा एक चीज़ आप देखे हैं, कि अजोध्या में राम मंदिर बन रहा है उसमें कहा गया है किसी को भी टेक्स देदेजिए, नहीं कहा गया है वहाँ पर ट्रस्ट बना हुआ है, उसमें दान मिल रहा है और उस दान साहे जोध्या की मंदिर बनाए जाएगी कहा जाते है कि बहुत भव्य मंदिर बनाए जाएगा उसमें बहुत सारे परेटन का भी विकास होगा तो देख रहे हैं न उसमें टेक्स नहीं ले सकती है अगर नहीं तो सरकार चाहती तो सरकार तो हिंदित्व को बढ़ावा देती रहती है आप तो देखते करते हैं कि RSS वाले और इसमें हिंदू परिशत का बहुत बर्चस है सरकार के तो वो तो कर सकती थी लेकिन नहीं कर सकती है क्योंकि समिधान में नहीं लिखा हुआ है तो आप इसको समझ गए अब आप आठकिल 28 को समझ तेखिए इसमें क्या है कि कोई भी सिक्षन संस्थान है उसमें अगर कोई धार्मिक सिक्षा दी जाती है तो आप वहाँ उपस्थित रह भी सकते है या नहीं भी रह सकते है या आपका मर्जी है आपका मन होगा तो वहाँ उपस्थित रहिए नहीं मन है तो नहीं रहिए अगर आपका धर्म की जो मानता है उसके अनुषार आचरण आपको करना है तो वहां पती है अगर पूर्णी तरह से स작 कारी है सरकार ही उसको चलाती है, सरकार के द्वारा ही वहाँ पे सरकारी लोग होते हैं, तो वहाँ पे कोई धार्मिक सिक्षा नहीं दी जाएगी, वहाँ पे एकदम से इसकी मनाही कर दी गई है, कोई धार्मिक सिक्षा नहीं दी जाएगी, दूसरा देखिए, राज के द्वारा मान चाहे अगर कोई राज निधी से सहायता प्राप्त करता है कोनों बनाया उसको मिल रहा है फंड मिलता है राज सरकार से या इस तरह से राज निधी का मतलब है कि फंड मिलना चाहिए पैसा मिलता है अनुदान मिलता है तो वहाँ भी धार्मिक सिक्षा नहीं देनी है अगर सहमती दे दिया हुआ परने वाले विद्यार्थी तो भी आप दे सकते हैं तो जेनरली तो यह होगा नहीं उसके बाद चौथा है कि नियास के अधिर अगर कोई ट्रस्ट है और अस्थापित किया प्राइबेट है और वो अपना बना रहा है कोई चीज अगर मान लेते ह कोई मदर्शा बना रहा है तो वहां पर जो है उसको उस्तर से आजादी है उसमें धार्मिक शिक्षा देगा क्योंकि वह धर्म के विकास के लिए ही बनाया है धर्म के पोशन के लिए ही धार्मिक शिक्षा के लिए संस्थान बनाया है क्योंकि धर्म का पोशन कहीं से होगा अकेले करने से नहीं नहीं होगा, उसके लिए संस्ता भी तो मनाएगा न वो, तो उसमें उसको आजादी है धार्मिक शिक्षा देने का, अब देखे इसमें एक चीज आप असपस्ट रूप से समझ लिजिए, कि जो प्रार्थना होती है, बिजिसे सरकारी स्कूल समयां नहीं लेते हैं, और वो जो है, वाहिगुरू का भी नाम लेते हैं, और बाकी बरे-बरे अच्छे लोगों का भी नाम लेते हैं, उसको नहीं माना जाता है, लेकिन हाँ, इसमें यह नहीं है कि आप जवरदस्ती किसी को कहिए कि तुम हाथ जोड कहीं खरा रहो, अगर वो ऐसे भ खरा रहता है, शाबधान की मुद्रा में रहता है, बावन सकेंड तक, तो उसको माने जाए कि वो आधर कर रहा है, अगर वो ऐसा नहीं करता है, कहीं बातचित कर रहा है, भूजा खा रहा है, तो फिर उसको कहा जाए कि वो अनाधर कर रहा है, और उस पे कानूनी करवाई ह हो सकती है तो इस चीज़ को आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे आप आटिकिल 25 से 28 में जो धार्विक स्वतंतरता काधिकार है इसको आप समझ गए हैं आगे के क्लास में हम आपको आटिकिल 29-30 बताएंगे और बाकी के जो आटिकिल्स है constitutional remedies उसको भी बताएंगे देखिए आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगा कि आप हमारे वीडियो को जादा से जादा से शेयर करिए लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए चुकि करिएगा तभी तो जादा से जादा लोगों के बीच म में फैल पाएगा और उनको भी एक अस्तर्य शिक्षा मुप्त में मिल पाएगी और आप हमारे पास भी आ सकते हैं offline क्लास करने के लिए बहुत ही comfy में आपका पूरी तरह से हम BPSC और UPSC और GS की तयारी करवा देंगे वह SSC में भी काम आता है मिलते हैं आपसे next class में तब त हैं